एक business model ये बताता है कि कोई भी बिजनेस कैसे revenue जनरेट करेगा। यानी कोई भी व्यक्ति जो startup करना चाहते हैं वो जब business model को देखते हैं तो अक्सर यही सोच होता है, क्या कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके लिए कस्टमर पे करने को तैयार हो और एक startup को लाभ हो। यानी किस प्रकार का business model जो कि आपको मदद करेगा आपके गोल तक पहुंचने के लिए, जो कि पार्ट वन के अंदर कुछ business model के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, परंतु आज इस वीडियो के अंदर और कुछ business model के बारे में बताऊंगा जो आपको मदद करेगा डिसीजन लेने में कि कौन सा बिजनेस आप शुरुआत करें। तो चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार, मैं Bijay kumar, business consultant. अब देखिए, business model के बारे में बताने से पहले आप ये समझ लीजिए, किसी भी business model में कस्टमर से पैसा कमाने के लिए दो चीज़ें महत्वपूर्ण होता है। पहला क्या है, क्या आपका कस्टमर आपको समय देगा, और दूसरा क्या है, क्या आपके कस्टमर आपको पैसा देगा। यानी टाइम और मनी, ये दो चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, कस्टमर आपको पैसा देगा ये तो समझ में आता है, परंतु कस्टमर आपको समय देगा ये क्या होता है। जैसे कि देखिए यूट्यूब, जब आप यूट्यूब पे जाते हैं ना, यूट्यूब पे आप अपना पैसा नहीं देते हैं, यूट्यूब का आप अपना समय देते हैं। यानी आपको किसी भी प्रॉब्लम का सल्यूशन चाहिए होता है, आप यूट्यूब पे जाते हैं, वीडियो देखते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी देखिए, जब आप यूट्यूब पे समय देते हैं, वीडियो को देखते हैं, तो क्रिएटर और यूट्यूब दोनों पैसा कमाते हैं, क्योंकि उस वीडियो के ऊपर एड रन होता है, फिर क्रिएटर और यूट्यूब पैसा कमाते हैं। यानी या तो आप कस्टमर का टाइम ले लीजिए या फिर कस्टमर का पैसा। तो ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग business model मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला business model है subscription business model. Subscription business model ये है जिसमें कस्टमर को एक बार खर्चे के बजाय मंथली, क्वार्टरली या फिर एनुअली फीस लेते हैं। यानी एक छोटे से अमाउंट चार्ज करते हैं और बदले में उनको सर्विस मिलती है। जैसे कि देखिए Netflix, Amazon Prime, Zee five, Hotstar, ये लोग क्या करते हैं, बहुत सारे कंटेंट अपने प्लेटफॉर्म पे लेके आते हैं और एक छोटे से अमाउंट पे कस्टमर को सब्सक्रिप्शन करवा के पैसा कमाते हैं। तो आप भी बिल्कुल अपने बिजनेस के अंदर सब्सक्रिप्शन मॉडल को अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपका बिजनेस कितना छोटा क्यों ना हो। आपका बिजनेस एक सैलून का बिजनेस है, गुपचुप का बिजनेस है, कितना छोटा बिजनेस क्यों ना हो, आप इस मॉडल को अप्लाई कर सकते हैं। परंतु ये आप कैसे करेंगे, इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या होना चाहिए, अगर आप इसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो जाइए कमेंट बॉक्स पे मुझे कमेंट कर दीजिए, ताकि मैं इसके ऊपर एक डिटेल में आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगा। दूसरा business model देखिए, razor and blade business model. इसको कंज्यूमेबल business model भी कहते हैं। ये जो business model है ना, देखिए जो चीज़ें कस्टमर को रेगुलरली ज़रूरत होती है, उसका जो मेन चीज़ें हैं ना, उसको आप थोड़ी सस्ती कर दो, परंतु उसका जब स्पेयर पार्ट्स कस्टमर खरीदने जाएंगे तो उसका प्राइस कॉस्टली होगा। जैसे कि देखिए जिलेट। जब आप जिलेट के साथ ब्लेड को खरीदोगे हो सकता है आपको प्राइस ठीक ठाक लगे, परंतु जब आप खाली ब्लेड खरीदने जाओगे, क्योंकि हमेशा तो आपको जिलेट का वो मशीन ज़रूरत नहीं है, तो जब आप खाली ब्लेड खरीदने जाओगे तो उसका प्राइस आपको महंगा लगता है। ऐसे ही देखिए जब आप गाड़ी खरीदने जाते हैं तो जो कार शोरूम वाले होते हैं ना, उनको गाड़ी बेचने पे ज़्यादा मार्जिन नहीं मिलते हैं, उनको थोड़ा बहुत मार्जिन मिलते हैं, परंतु जब वो एसेसरी बेचते हैं ना तो उसमें वो ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन कमाते हैं। ऐसे ही देखिए जो प्रिंटर होता है, प्रिंटर तीन चार हज़ार का प्रिंटर होता है, परंतु जब आप ओरिजिनल कैटरेज खरीदने जाएंगे वो सात सौ आठ सौ का आ जाता है। यानी ऐसे चीज़ें जो रेगुलरली ज़रूरत होती है कस्टमर को और उसमें ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन मिलता है, उसका बिजनेस आप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए लीज और रेंटल बिजनेस। देखिए ये जो लीज बिजनेस है ना, ये बहुत ही अच्छा business model है। इसमें नॉर्मली क्या होता है ना, आप एक टाइम पीरियड के लिए, यानी एक साल, दो साल, पाँच साल, ऐसे एक टाइम पीरियड के लिए एग्रीमेंट पे देते हैं और वन टाइम पैसा ले लेते हैं। इसमें देखिए आप कोई ज़मीन या फिर हैवी मशीनरी या फिर कोई स्टोर, गोडाउन, ऐसे चीज़ों को आप लीज पे दे सकते हैं। इसके बाद देखिए रेंटल बिजनेस। देखिए जो रेंटल बिजनेस है ना, नॉर्मली जहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम होता है, जैसे कि रोड कंस्ट्रक्शन या फिर बड़े-बड़े बिल्डिंग जहाँ पे बन रहा है, वहाँ पे देखिए हैवी मशीनरी की ज़रूरत होती है, इक्विपमेंट्स की ज़रूरत होती है, तो वो सारे चीज़ें आप रेंट पे दे सकते हैं। यानी नॉर्मली रेंटल बिजनेस के अंदर देखिए जो रियल इस्टेट के एजेंट होते हैं, ओनर होते हैं, रियल इस्टेट के ओनर या फिर जो कंट्रैक्टर होते हैं, उनके साथ आपको नेटवर्क बढ़ाना होता है, क्योंकि ज़्यादातर बिजनेस उन्हीं से आपको मिलने वाले हैं। तो ऐसे में देखिए अगर आपके पास कोई व्हीकल है जैसे कि कार, बस, ट्रक, तो ये सारी चीज़ें भी आप रेंट पे दे सकते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं रेंटल बिजनेस के बारे में तो ऑलरेडी मैं दो वीडियो बना चुका हूं इसके ऊपर और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, आप जाइए उस वीडियो को देखिए, आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेंगे। इसके बाद देखिए प्रीमियम business model. देखिए ये जो business model है ना, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग business model है। सपोज देखिए आप जूम का इस्तेमाल करते हो, जूम पे देखिए क्या होता है, पहले 40 मिनट आपको फ्री मिलता है, परंतु अगर आप ग्रुप पे मीटिंग कर रहे हो और आपको 40 मिनट से ज़्यादा टाइम मीटिंग करना है तो फिर आपको जूम का प्रो लेना पड़ता है, जूम का प्रीमियम लेना पड़ता है और उसमें देखिए आपको थोड़ा सा चार्ज भी लगते हैं। ऐसे ही देखिए कैनवा में भी होता है। कैनवा में देखिए कुछ बेसिक फीचर के लिए, कुछ लिमिटेड फीचर के लिए फ्री मिलता है, परंतु एडवांस फीचर के लिए कुछ पे करना पड़ता है, यानी आपको कैनवा प्रो लेना पड़ता है। ये काम देखिए स्पॉटिफाई भी करता है, मेलचिम्प, ड्रॉपबॉक्स, लिंक्डइन भी करते हैं। यानी लिमिटेड फीचर, बेसिक फीचर दे के कस्टमर को एक्वायर कर लो, फिर वही कस्टमर आपका प्रीमियम कस्टमर बन जाएंगे। तो आप भी बिल्कुल ऐसे business model को डेवलप करके आप पैसा कमा सकते हैं। इसके बाद देखिए ड्रॉप शिपिंग बिजनेस। देखिए ये जो business model है ना, ये बहुत अच्छा business model है। इसमें देखिए आपको ऑनलाइन काम करना होता है, आपको कोई फिजिकल स्टोर की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई मैन्युफैक्चरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, यानी आपको एक खूबसूरत सा वेबसाइट बनाने की ज़रूरत होती है और उसके ऊपर प्रोडक्ट का फ़ोटो लगा के ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर उसमें लाना होता है। और जब कस्टमर आपको ऑर्डर देगा, आप उस ऑर्डर को अपने जो सप्लायर है जो होलसेलर है या फिर मैन्युफैक्चरर है उनके पास भेजेंगे, वो लोग बढ़िया से उस प्रोडक्ट को पैकेजिंग करके कस्टमर के पास भेज देंगे। कस्टमर पेमेंट आपको देगा, आप अपना पैसा रख के बाकी पैसा आप सप्लायर को दे देंगे। तो ये जो प्रोसेस है ना, इसको कहते हैं ड्रॉप शिपिंग। देखिए जो ड्रॉप शिपिंग बिजनेस है ना, अगर आप ई कॉमर्स पे आना चाहते हैं तो फिर पहले आपको ड्रॉप शिपिंग कर लेना चाहिए। यानी ड्रॉप शिपिंग बिजनेस अगर आप करेंगे तो उसके बाद आपको ई कॉमर्स बिजनेस पे आना आसान हो जाएगा। अगर आप ड्रॉप शिपिंग के ऊपर एक डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो ऑलरेडी मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, आप जाइए उस वीडियो को देखिए, आपको काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेंगे। यानी ऐसे और भी बहुत सारे business model है, परंतु किसी भी business model में एंट्री करने से पहले आपको कुछ चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना होगा। पहला देखिए, आपको देखना होगा आप कस्टमर का कौन सा प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, यानी आपको अपने आइडिया को डिफाइन करना होगा। और दूसरा देखिए, आपके टारगेट ऑडियंस कौन होंगे ये आपको समझना होगा, यानी कौन से लोग हैं जो आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज को खरीदने वाले हैं। और तीसरा देखिए, आप मार्केट को एनालिसिस करेंगे, मार्केट के अंदर ट्रेंड क्या चल रहा है, आपके कॉम्पिटिटर कौन है, या फिर देखिए कस्टमर का नीड, उनका प्रेफरेंस, ये सारी चीज़ें आपको समझना होगा। और इसके बाद देखिए आपका चैनल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा, यानी आपका जो प्रोडक्ट या सर्विसेज है वो आप डायरेक्ट कस्टमर के पास पहुंचाना चाहते हैं या फिर कोई डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू आप पहुंचाना चाहते हैं, यानी आपका जो एक्सपेंसेस होगा वो खर्चे को आप कैसे कम करेंगे। इसके अलावा देखिए कस्टमर के साथ आप रिलेशन कैसे रखेंगे, यानी उनके साथ आप कैसे इंटरेक्ट करेंगे, उनके लिए आप मार्केटिंग कैसे करेंगे, उनको आप सेल्स कैसे करेंगे। और फाइनली देखिए जब आप मार्केट में लॉन्च करेंगे ना, तो फिर आप कस्टमर का फीडबैक लेके उसके ऊपर जो भी आपको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत होगी वो इम्प्रूवमेंट करके आप अपने बिजनेस के अंदर आगे बढ़ेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हाँ, इस चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए मैं Bijay kumar आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।